हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel market learner lover में। दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, सब मज़े में होंगे और अच्छा प्रॉफिट आप कमा रहे होंगे। दोस्तों देखिए, अभी कोई तीन चार दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें 10 पेनी शेयर के बारे में मैंने बताया था कि 10 पेनी शेयर हैं 2023 में इसको आप खरीद सकते हैं और आने वाले सात आठ सालों में ये बहुत अच्छा रिटर्न आपको ये देने वाले हैं। तो उस वीडियो में मैंने इसमें से पाँच बनाए थे और पूछा था कि अगर नेक्स्ट पार्ट आप चाहते हैं तो दूसरा पार्ट जल्दी ही बना दिया जाएगा। तो बहुत से लोगों का कमेंट वहाँ आया कि दूसरा पार्ट आप बनाओ। तो दूसरा पार्ट आज हम इसका लेके आए हैं जिसमें पाँच शेयर और बताए जाएँगे। अगर किसी ने वो पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, उसे भी जाकर आप देख लीजिएगा। बहुत ही अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग वो शेयर हैं। और साथ ही साथ कहना चाहूँगा, अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ देखिए, कहना चाहूँगा, यदि आप कोई ऐसा स्टॉक है जो आपकी नज़रों में है और आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उस पर एक फुल एनालिसिस वीडियो बना दी जाए। तो चलिए देख लेते हैं आज का पहला स्टॉक। देखिए, पहला जो हमारा शेयर है Indian railway finance corporation limited, ये एक मोनोपोली कंपनी है और जो हमारा रेलवे है उसको ये फाइनेंस प्रोवाइड कराता है और इन फ्यूचर जो है रेलवे का बहुत ही अच्छा एक फ्यूचर होने वाला है। उसके लिए देखिए पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो यही कंपनी जो है उसको फाइनेंस कराती है। अभी चालीस हज़ार करोड़ की कंपनी है, इकतीस का करंट प्राइस चल रहा है। एक पेनी शेयर में इसको हम कंसीडर कर सकते हैं। पी भी बहुत सस्ता है छः का और बुक वैल्यू है तैंतीस की, तो बुक वैल्यू से भी नीचे ये हमें मिल रहा है। और आर ओ ई और आर ओ सी पंद्रह से ऊपर, तो शानदार है। एक फेस वैल्यू है दस की। ज़्यादा कुछ तो कंपनी के बारे में देखेंगे नहीं, लेकिन फिर भी सेल्स देख लेते हैं। देखिए, कभी हुआ करती थी छः हज़ार करोड़ की, ये हो गई है बाईस हज़ार करोड़ की 2014 से अभी तक। और प्रॉफिट में कंपनी है, प्रॉफिट अच्छा कमा रही है, छः हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हैं कंपनी के, छः हज़ार चार सौ करोड़ के, जो कभी बाईस करोड़ के हुआ करते थे। प्रमोटर्स होल्डिंग अगर देखें हम इसकी तो बहुत ही शानदार है, छियासी परसेंट है और एक परसेंट एफ I I के पास और डी I I के पास भी लगभग साढ़े तीन परसेंट है, पब्लिक के पास सिर्फ नौ परसेंट है। तो इन फ्यूचर बहुत ही शानदार रिटर्न ये कंपनी हमें देते हुए दिखाई देगी। हमारा अगला स्टॉक है Indian overseas Bank. देखिए, इसमें हमने कई सेक्टर से शेयर लिए हुए हैं, तो एक डाइवर्सिफाई एक पोर्टफोलियो है ये। सिर्फ आपको हज़ार हज़ार रुपये इसमें सब में इन्वेस्ट करने हैं और दस हज़ार का पोर्टफोलियो आपको करोड़ों रुपए बना के देगा। देखिए, अड़तालीस हज़ार करोड़ का ये छोटा सा बैंक है, पच्चीस रुपये करंट प्राइस है, पच्चीस का पी और बुक वैल्यू है बारह की, आठ परसेंट का इसका आर ओ ई और आर ओ सी है four point four four percent का।
बात करें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो प्रमोटर्स के पास है 96 परसेंट, एफ I I के पास 0.08 परसेंट और डी I I के पास भी है लगभग सवा परसेंट और सिर्फ दो परसेंट है पब्लिक के पास। तो एक बहुत ही तगड़ा इसका प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न हमें दिखता है और प्रमोटर्स के पास बहुत ज़्यादा ये जो है होल्डिंग है, इसको जो है सेल भी कर सकती है प्रमोटर्स। तो इन फ्यूचर थोड़ा बहुत हमें इसमें डिप देखने को मिल सकता है, लेकिन इन फ्यूचर जो है आ-, आने वाले सात से आठ सालों में बहुत अच्छी ग्रोथ ये बैंक दिखा सकता है हमें। नेक्स्ट जो कंपनी है हमारी वो हेल्थ केयर से रिलेटिव है और साथ ही साथ इथेनॉल में भी ये काम करती हुई दिखाई देती है। नाम है Vikaslifecare लिमिटेड और इसकी प्रमोटर होल्डिंग तो आपको बहुत कम ही देखने मिलेगी क्योंकि प्रमोटर्स ने जो है अपना स्टेक सेल करके अपनी कर्जे को कम किया था और अब जो है कंपनी बहुत ही अच्छे डेवलपमेंट कर रही है। सिर्फ 600 करोड़ की कंपनी है, छः सौ नवासी करोड़ और चार रुपये अस्सी पैसे का करंट प्राइस है। आर ओ इक्कीस का है और आर ओ सी है पच्चीस परसेंट का। फेस वैल्यू एक रुपये की है इसकी। कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है और एक गुड क्वार्टर की इसकी संभावना है और 232 परसेंट का सी ए जी आर है पिछले पाँच सालों का। और अगर हम इसके डेबिटर रेट देखें तो 227 से बासठ पे आ गए हैं। बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट यहाँ पर इसने किया है। वर्किंग कैपिटल जो वर्किंग कैपिटल है ये भी इसने रिड्यूस किया है, 155 से 41 दिन कर दिया है इसने। कंपनी की सेल्स भी हमें लगातार बढ़ते हुए देखने को मिलेगी, जहां 9 करोड़ की हुआ करती थी वहां 128 करोड़ की सेल्स कंपनी ने की है इस बार। और नेट प्रॉफिट भी जहां लॉस हुआ करते थे कभी, वहां ढाई करोड़ का नेट प्रॉफिट निकाला है कंपनी ने। और यहाँ आप देखें सेल्स ग्रोथ तो 219 परसेंट से बढ़ी है और प्रॉफिट ग्रोथ 212 परसेंट से और सी जी आर बढ़ा है 37 परसेंट से और जो इक्विटी पर रिटर्न है वो है 21 परसेंट का। तो बहुत शानदार कंपनी रिकवर कर रही है और बिजनेस मॉडल इसका जो फ्यूचर में होने वाला है बहुत शानदार है। अब जो है देखिए हमारी जो भारत सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट, वो इथेनॉल पर बहुत जोर दे रही है और ये जो है इथेनॉल में भी काम कर रहा है, तो बहुत शानदार कंपनी इन फ्यूचर रिटर्न देते हुए हमें दिखाई देगी। नेक्स्ट स्टॉक हमारा अगेन रेलवे सेक्टर से है। सड़सठ रुपये का इसका करंट प्राइस है। अभी जो है माइनस में चल रहा है क्योंकि अभी पिछले कुछ ही दिनों में इसने पैसा डबल कर दिया था। और नाम है Rvnl rail Vikas Nigam limited. जो हमारा चार धाम का प्रोजेक्ट है वो इसी के हाथ में है। कंपनी देखिए छोटी सी है लेकिन इसमें जो है पिछहत्तर हज़ार करोड़ के तो ऑर्डर इसके पास अभी ऑर्डर बुक में पड़े हैं। ये देखिए आप पिछहत्तर हज़ार करोड़ रुपए जो है इसको ऑर्डर मिला हुआ है पिछहत्तर हज़ार करोड़ का, जो अगले पाँच सालों में इसने करना है। और कितना कॉन्फिडेंस है कंपनी को कि अगर पाँच सालों में ये नहीं कर पाए तो ये जो है भारत सरकार को पैसा रिफंड करेंगे तीन सौ करोड़ रुपए।
यहाँ आप देख सकते हैं कि चार से पाँच साल का ये बताया है इन्होंने कि चार से पाँच साल में इन्होंने ये करना है पूरा काम। तो अगर चार से पाँच सालों में अगले ये ये पचहत्तर हज़ार करोड़ का काम नहीं कर पाए तो ये भारत सरकार को रिफंड करेंगे कुछ। और देखिए, इनका जो एम है वो ऐसी पटरी बनाना है जो 350 किलोमीटर की स्पीड से गाड़ी उस पर चल सके। तो बहुत ही शानदार फ्यूचर ग्रोथ कंपनी में हमें देखने को मिल सकती है। सिर्फ और सिर्फ चौदह हज़ार करोड़ की कंपनी है और पचहत्तर हज़ार की इसकी करंट जो ऑर्डर बुक है वो आपने देख ही ली है। और सड़सठ रुपये का इसका शेयर प्राइस है, उन्नीस का आर ओ ई है, फेस वैल्यू है दस की। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर कंपनी का देखें, अठहत्तर परसेंट प्रमोटर्स के पास है, डी I I के पास लगभग पौने दो परसेंट और सॉरी एफ I I के पास और डी I I के पास है लगभग साढ़े सात परसेंट। पब्लिक के पास सिर्फ बारह रुपये सॉरी बारह परसेंट की। और देखिए, मैंने इसको एक बार पहले ही बताया था, जब ये तीस रुपये के आसपास ट्रेड करता था शेयर, तब से अब तक डबल पैसा कर चुका है। और मैंने जो पर्सनली इसको लिया था वो लिया था अट्ठारह रुपये पर। अब देख लेते हैं अपनी लास्ट कंपनी। कंपनी का नाम है देखिए Easy Trip Planners Limited और सिर्फ और सिर्फ बावन रुपये का इसका करंट प्राइस है, सिर्फ बावन का। और आजकल ये फ़्लाइट टिकट भी करा रही है और बहुत ही शानदार ग्रोथ कंपनी दिखा रही है ये। अगर इसके आर ओ ई की बात करें तो बावन परसेंट का आर ओ ई है, नौ हज़ार करोड़ की छोटी सी कंपनी। पी इसका थोड़ा सा महंगा है, अभी थोड़ा जैसी नीचे आए तो इसको हम ले सकते हैं। चालीस के आसपास इसमें अच्छी बाइंग बनेगी। और इसके अगर हम कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो देखिए कौन जो है कि बुक वैल्यू से तीस गुना ऊपर ट्रेड कर रहा है। कोई बात नहीं, जब अच्छे प्रॉफिट कंपनी करती है तो ये तो हो ही जाता है। साथ ही साथ अगर हम इसके देखें, देखिए कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, एक अच्छा गुड क्वार्टर कंपनी देने वाली है और 40 परसेंट का पिछले पाँच साल का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो कंपनी ने बनाई हुई है। इक्विटी पर रिटर्न 48 परसेंट का देती है ये कंपनी हमें और साथ ही साथ 18 परसेंट की एक गुड डिविडेंट भी हमको ये बनाए हुए है। साथ ही साथ इसने अपने जो डेबिटेड डेज हैं उसको भी इम्प्रूव किया है, 103 से ये 79 पर ले आए हैं, तो बहुत अच्छी ग्रोथ एक कंपनी दिखा सकती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर्स के पास है लगभग पचहत्तर परसेंट, एफ I I के पास ढाई परसेंट, ढाई परसेंट ही डी I I के पास और पब्लिक के पास सिर्फ बीस परसेंट है। तो दोस्तों ये कुछ शेयर थे। अगर देखिए पहले पार्ट आपने नहीं देखा है तो उसको भी जाकर आप देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।